Hello and welcome. आज काफ़ी टाइम के बाद वीडियो है, उसके लिए माजरत। तो आज मैं एक अच्छे से टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। बात करेंगे आईसीसी की रैंकिंग के हवाले से। भाई आप लोगों को कुछ समझ आता है आईसीसी की रैंकिंग कैसे बदलती है? रैंकिंग इन द सेंस मतलब जैसे होता है ना, कौन प्लेयर टी ट्वेंटी में नंबर वन है, टेस्ट में है, ओडीआई में है, उन प्लेयरिंग उन प्लेयर्स की रैंकिंग कैसे होती है? Do you have any idea? भाई मुझे तो कुछ आइडिया नहीं है इसके बारे में। और इस बार तो और भी मैं हैरान हो गया हूं, होश उड़ गए हैं ये देख के कि मतलब कैसे होती है ये रैंकिंग। जी हाँ, बात करेंगे आज Ravi Bishnoi और Ruturaj Gaikwad के रैंकिंग के बारे में। ऑस्ट्रेलिया की सीरीज शुरू होने से पहले Ravi Bishnoi की रैंकिंग थी टी ट्वेंटी में नाइनटीन, नाइनटीन्थ रैंकिंग थी Ravi Bishnoi की। पांच मैच मानते हैं अच्छा किया उन्होंने, पांच मैच में नौ विकेट ली। तो पांच मैच की सीरीज के बाद बंदा उन्नीसवें नंबर से पहले नंबर पे आ जाता है। As a Indian fan I am good, I am happy, लेकिन भाई as a cricket fan I am not happy. भाई ये कैसे रैंकिंग हो रही है, मतलब कुछ समझ में नहीं, कुछ पल्ले में डालो भाई, क्या चीजें देख के आप रैंकिंग बना रहे हो भाई। चौबीस घंटे पहले Ravi Bishnoi की रैंकिंग होती है छठे नंबर पे, वो होते हैं। राशिद खान होते हैं नंबर वन पे, Ravi Bishnoi के होते हैं छह सौ बासठ पॉइंट और राशिद खान के होते हैं छह सौ बयानवे। भाई चौबीस घंटे के बाद Ravi Bishnoi ने इतना अच्छा क्या काम कर दिया, या यूं कह दें कि राशिद खान ने कौन सा गुनाह कर दिया था भाई कि Ravi Bishnoi छठे से पहले पे आ गए, राशिद दूसरे पे हो गए। मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा भाई ये रैंकिंग हो कैसे रही है। और वहीं पे आपको Ruturaj Gaikwad की रैंकिंग के बारे में बताता हूं। ऑस्ट्रेलियन सीरीज शुरू होने से पहले गायकवाड़ साहब की रैंकिंग थी सेवेंटी सेवन, सतहत्तर। ध्यान से सुनिएगा, सेवेंटी सेवन रैंकिंग थी उनकी, सतहत्तर। और माना एक सेंचुरी आपने लगाई, लेकिन एक सेंचुरी से इतने पॉइंट तो बढ़ते नहीं है भाई। वैसे तो एक सेंचुरी मैक्सवेल भी मार के चले गए, तो सॉरी, एक सेंचुरी से इतने पॉइंट तो बढ़ते नहीं है। हम मानते हैं आपने अच्छा खेला है। और वही ऑस्ट्रेलिया की सीरीज खत्म होने के बाद बंदे की रैंकिंग हो जाती है सतहत्तर से सीधा सात, जीरो सेवन, सात नंबर।
भाई ऐसा क्या तूफान हो गया, ऐसा इस सीरीज में कौन सा बवाल मच गया? जैसे as I already said, I am Indian fan, I am Indian supporter, I am happy, I am happy for for both of them, but as a cricket fan I am not happy. भाई मुझे समझाओ ये रैंकिंग होती कैसे है, कौन सा क्राइटेरिया होता है, क्या चीजें इसमें फोकस की जाती हैं, कैसे इनको रैंकिंग को बनाया जाता है, कैसे बने हुए प्लेयर को गिराया जाता है, कैसे गिरे हुए प्लेयर को उठाया जाता है। तो ये चीज पल्ले नहीं पड़ी है, ये चीज समझ में नहीं आई है। वहीं पे आप अगर आप देखें तो Ravi Bishnoi ने पांच मैच में नौ विकेट ली। नौ विकेट लेने के बाद बंदा सीधा उन्नीस रैंक अप कैसे हो जाता है भाई? सिर्फ और सिर्फ नौ विकेट लेने के बाद, पांच मैचों में नौ विकेट लेने के बाद आप उन्नीसवें नंबर से सीधा पहले नंबर पे कैसे आ सकते हैं? भाई मैं कोई इनके खिलाफ नहीं हूं, मैं बार बार बता रहा हूं, मैं इन प्लेयर के खिलाफ नहीं हूं भाई, मैं भी इंडिया का हूं, इंडियन सपोर्टर हूं, इंडियन फैन हूं, indian cricket लवर हूं। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि ये दोनों आए नंबर वन पे, लेकिन भाई एज अ cricket फैन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि ये रैंकिंग होती कैसे है। पांच मैच में नौ विकेट लेने के बाद बंदा उन्नीस रैंक कैसे अप हो सकता है? मतलब आप उन्नीस रैंक छलांग मारते हो नौ विकेट लेके सिर्फ पांच मैचों में। और वहीं पे आप देखो गायकवाड़ साहब एक सेंचुरी करते हैं और भी चलो ठीक, ज्यादा अप टू मार्क नहीं बट ठीक ठाक परफॉर्मेंस थी। सतहत्तर से सीधा सात नंबर पे, पल्ले नहीं पड़ रहा कुछ। तो जैसे आपको पता है हर बुधवार को आईसीसी की रैंकिंग चेंज होती है, हर मतलब change in the sense update होती है। ऐसा नहीं है कि जो एक नंबर पे होगा उसको दूसरे पे या दसवें पे कर दिया जाता है, नहीं, मतलब अपडेट होती है रोज रोजमर्रा की बेसिस पे। जैसे cricket होती जाती है, सीरीज होती हैं, बायलेटरल सीरीज होती हैं, टूर्नामेंट होते हैं, टेस्ट सीरीज होती हैं, हर चीज होती है, उनको देखते हुए कौन प्लेयर कहाँ पे कितना रन कर रहा है, तो वो हर वेडनेसडे को आईसीसी की रैंकिंग अपडेट होती रहती है। तो इस बार आईसीसी ने कुछ अलग ही अपडेशन दी है।
तो नज़र रखिएगा बुधवार की रैंकिंग पे, ये जो कल गुजरा है ना बुधवार, तो इसी पे नज़र रखी थी हमने और हमने देखा कि ये उथल पुथल काफ़ी मची है, काफ़ी रैंकिंग को ऊपर नीचे हो गई है। चलो हम खुश हैं इस बात से, हमें कुछ वो नहीं है कि हम इन प्लेयर के नहीं, और भी बहुत प्लेयर अच्छा कर रहे हैं, और भी बहुत प्लेयर ने अच्छा किया है। रिंकू सिंह को देखो आप कितना अच्छा कर रहे हैं भाई, उनको भी रैंकिंग में ऊपर आना चाहिए, आएंगे वो एक दिन, लेकिन इतना जल्दी कोई छलांग कैसे मार सकता। 77 से 7 और 19 से 1, ये समझ में नहीं आ रहा है मुझे, ये पता नहीं चल रहा है कि आईसीसी रैंकिंग ये पॉइंट देते कैसे हैं, किस बेसिस पे देते हैं। तो वहीं पे जी अब साउथ अफ्रीका के साथ इंडिया की सीरीज शुरू होने वाली है, एक दो दिन में मैच है, मैच होने वाला है, 10 को मैच है। तो टी ट्वेंटी में कैप्टन तो सूर्या ही रहेंगे, तो वही टीम रहनी है, कुछ एक आध चेंजिंग हुई है, बाकी वही टीम रहनी है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ कैसा करेंगे साउथ अफ्रीकन ग्राउंड पे, उन्हीं के होम कंडीशन पे, तो ये आने वाला वक्त बताएगा। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, शब्बा खैर, शुक्रिया।